यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थें बड़ा बच्चा दस साल का था और छोटा साथ साल का दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहते थे एक दूसरे के साथ खेलते थे और एक दूसरे के साथ ही गुंगते थे एक दिन दोनों खेलते खेलते गाउं से फिसल गया और वह कुए में गिर गया और जोर जोर से चिलाने लगा अपने दोस्त की आवाज सुनकर जब छोटे बच्चे को इस बात का पता चला तो वह बहुत घबराया उसने अपने आसपास देखा और मदद के लिए चिलाया लेकिन वहां आसपास कोई नहीं था तो उसक पतानक उसकी नजर पास ही पड़ी एक बाल्टी पर पड़ी जिस पर एक रसी बंदी थी उसने बिना कुछ सोचे वह रसी कुए में फेकी और अपने दोस्त को उस रसी को पकड़ने को बोला अगले ही पल वह साथ साल का बच्चा उस दस साल के बच्चे को पागलों की आखिरकार वह बच्चा अपने दोस्त को बचाने में काम्याब हुआ और उसने अपने दोस्त को कुए से बाहर निकाल लिया लेकिन उन्हें असली डर तो इस बात का था कि जब वह गौँ जाएंगे तो उन्हें बहुत मार परने वाली हैं फिर दोनों डरते डरते गौँ पहुँचे और उन्होंने गौँवाले को खेलते खेलते कुए में गिरने और रसी के सहारे चोटे बच्चे द्वारा बड़े बच्चे को बाहर निकालने वाली पूरी बात बता दे लेकिन गौँवाले ने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया और हसने लगे कि आखिर एक साथ साल का बच्चा एक 10 साल के बच्चे को रसी के सहारे कुएं से बाहर कैसे निकाल सकता है लेकिन मौझूद एक बुजूर्ग ने उन बच्चों की बातों का भरोसा किया उन्हें सब करीम चाचा कहते थे करीम चाचा गौं के सबसे समलदार बुजूब में से एक थे गौंबाले को जब करीम चाचा के बच्चे की बात पर विश्वास करने की बात पता चली तो सब इकठे होकर करीम चाचा के पास पहुँचे और बोले चाचा हमें तो बच्चे की बात पर यकीन नहीं हो रहा आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है गौवालों की बात सुनकर करीम चाचा बोले बच्चे बता तो रहे हैं उन्होंने यह कैसे किया बच्चे ने कुए में रसी फेकी और दूसरे बच्चे को उपर हिच लिया गौँबाले को कुछ समझ नहीं आ रहा था कुछ देर बाद करीम चाचा मुश्कुराय और बोले सवाल ये नहीं है कि बच्चे ने यह कैसे किया सवाल यह है कि वो यह कैसे कर पाया और इसका कुछ एक जवाब है कि जिस वक्त वो बच्चा यह कर रहा था उस वक्त उसको वहाँ यह बतने वाला कोई नहीं था कि तुम यह नहीं कर सकता यहां तक कि वो खुद भी नहीं